नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या तोमर।
आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की खास खबरों के बारे में। मंत्रिमंडल ने सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना एमपी लेड्स को दोबारा शुरू करने और जारी रखने को मंजूरी प्रदान की। खान मंत्रालय ने खनिज संरक्षण और विकास संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित किया। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने गन्ना किसानों को लाभ पहुँचाने के लिए इथेनॉल के मूल्य में वृद्धि को स्वीकृति प्रदान की। मंत्रिमंडल ने जूट पैकेजिंग सामग्री के लिए आरक्षण नियमों को मंजूरी दी। कोप 26 के दौरान छह शून्य उत्सर्जन पोत परिवहन मार्गों की स्थापना के लिए क्लाइड बैंक घोषणा अपनाई गई और अमेरिका ने भारत के नेतृत्व वाले अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की सदस्यता ग्रहण करने की घोषणा की। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। मंत्रिमंडल ने सांसद स्थानीय क्षेत्र विकास योजना यानी एमपीलेड्स को दोबारा शुरू करने और जारी रखने को मंजूरी दी है। मंत्रिमंडल ने इसे वित्त वर्ष 2021-22 के शेष महीनों और 15वें वित्त आयोग की अवधि के साथ साथ वित्त वर्ष 2025-26 तक जारी रखने की स्वीकृति प्रदान की है। आपको बता दें कि वर्ष 2020 में मंत्रिमंडल ने वित्त वर्ष 2020-21 और 21-22 के दौरान एमपीलेड्स को संचालित नहीं करने और कोविड 19 महामारी के प्रभावों से निपटने के लिए इस राशि को वित्त मंत्रालय के अधीन रखने का निर्णय लिया था। एमपीलेड्स एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है जो कि पूर्णतः भारत सरकार द्वारा वित्त पोषित है। इसे वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में सांसदों को अपने निर्वाचन क्षेत्रों में विकास कार्यों का सुझाव देने और निष्पादित करने में सक्षम बनाने के उद्देश्य से प्रारंभ किया गया था। राज्यसभा के सदस्य उस राज्य के एक या एक से अधिक जिलों में कार्यों की अनुशंसा कर सकते हैं जहां से वे निर्वाचित हुए हैं। लोकसभा और राज्यसभा के मनोनीत सदस्य इस योजना के तहत अपनी रुचि के कार्य के कार्यान्वयन के लिए देश के किसी एक राज्य से किसी एक या अधिक जिलों का चयन कर सकते हैं। सांसदों को भी प्रत्येक वर्ष अनुसूचित जाति आबादी वाले क्षेत्रों के लिए एमपीलेड्स पात्रता के कम से कम 15% और अनुसूचित जनजाति आबादी वाले क्षेत्रों के लिए साढ़े सात प्रतिशत की लागत वाले कार्यों की अनुशंसा करनी होती है। इसके तहत प्रति सांसद निर्वाचन क्षेत्र में वार्षिक एमपीलेड्स का खर्च है 5 करोड़ रुपए। इसका मंत्रालय है सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय। एमपीलेड्स की प्रक्रिया यह है कि इसे सांसद द्वारा नोडल जिला प्राधिकरण के समक्ष कार्य करने की अनुशंसा की जाती है। इसके बाद संबंधित नोडल जिला अनुशंसा किए गए कार्यों को कार्यान्वित करने और निष्पादित कार्यों और खर्च की गई राशि के विवरण को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी होता है।
अगली खबर खनन क्षेत्र से संबंधित है। खान मंत्रालय ने खनिज संरक्षण और विकास संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित किया। ये नियम खान और खनिज विकास और विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ सत्तावन के तहत बनाए गए हैं। इस संशोधन का उद्देश्य खनिजों के संरक्षण, व्यवस्थित और वैज्ञानिक खनन, खनिज विकास और पर्यावरण की सुरक्षा के संबंध में नियम उपलब्ध कराना है। इसमें प्रमुख संशोधन किए गए हैं डिजिटल जीपीएस प्रणाली या टोटल स्टेशन या ड्रोन सर्वेक्षण के संयोजन का उपयोग करना, पट्टेदारों और आशय पत्र धारकों के खनन क्षेत्र की डिजिटल छवियों को प्रस्तुत करने का प्रावधान किया गया है। पूरी तरीके से गलत या भ्रामक सूचना के विरुद्ध कार्रवाई करने की शक्ति राज्य सरकार के अलावा भारतीय खान ब्यूरो को भी प्रदान की गई है। नए प्रावधानों के तहत 25 हेक्टेयर से कम के पट्टे वाले क्षेत्र ए श्रेणी की खदानों के लिए एक पार्ट टाइम खनन इंजीनियर या एक पार्ट टाइम भूवैज्ञानिक की नियुक्ति की अनुमति दी गई है। इससे छोटे खनिकों पर अनुपालन का बोझ कम होगा। इसके अलावा नियमों में दंड संबंधी प्रावधानों को युक्ति संगत बनाया गया है। श्रेणी ए की खदानों के लिए वित्तीय बीमा की राशि को बढ़ाकर पाँच लाख रुपए और श्रेणी बी की खदानों के लिए तीन लाख रुपए किया गया है। इन संशोधित नियमों का लाभ ये होगा कि इससे खान योजना निर्माण प्रथाओं और खानों में सुरक्षा मानकों में सुधार होगा। खनन कार्यों की बेहतर निगरानी संभव होगी। छोटे खनिकों के लिए अनुपालन बोझ कम होगा। वहीं एमएमडीआर उन्नीस सौ सत्तावन की बात करें तो ये भारत में खनन क्षेत्र को विनियमित करता है और खनन कार्यों के लिए पट्टे देना अधिदेशित करता है। इसके तहत पारदर्शिता में सुधार करने के लिए खनिज रियायतों की नीलामी को अनिवार्य करते हुए वर्ष 2015 में व्यापक रूप से संशोधन किया गया था। जिला खनिज प्रतिष्ठान और राष्ट्रीय खनिज अन्वेषण न्यास की स्थापना का प्रावधान किया गया था और अवैध खनन के लिए कठोर दंड का प्रावधान इसके तहत किया गया था। साथ ही गैर नीलामीकृत कैप्टिव खदानों के लिए पट्टों के हस्तांतरण की अनुमति देने और 31 मार्च 2020 को पट्टों की समाप्ति के आकस्मिक मुद्दे से निपटने के लिए संशोधन किया गया था। अगली खबर कृषि क्षेत्र से संबंधित है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने गन्ना किसानों को लाभ पहुँचाने के लिए इथेनॉल के मूल्य में बढ़ोतरी को स्वीकृति प्रदान की है। मंत्रिमंडल ने आगामी चीनी सीजन वर्ष 2021-22 के लिए इथेनॉल का उच्च मूल्य निर्धारित करने को मंजूरी प्रदान कर दी थी। ये निर्णय इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल कार्यक्रम के तहत विभिन्न गन्ना आधारित कच्चे माल से प्राप्त इथेनॉल से संबंधित है। तेल के सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को भी टू इथेनॉल की कीमत तय करने की स्वतंत्रता दी जाएगी, क्योंकि इससे उन्नत जैव ईंधन रिफाइनरी स्थापित करने में मदद मिलेगी। इस निर्णय के लाभ ये होंगे, इथेनॉल आपूर्तिकर्ताओं के लिए मूल्य स्थिरता और लाभकारी मूल्य की प्राप्ति संभव होगी। ये गन्ना किसानों के बकाया और कच्चे तेल के आयात पर निर्भरता को कम करने में सहायता करेगी। ये विदेशी मुद्रा की बचत और पर्यावरणीय लाभों में वृद्धि करेगी। सरकार इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल कार्यक्रम को कार्यान्वित कर रही है। इसके अंतर्गत तेल विपणन कंपनियाँ 10 प्रतिशत तक इथेनॉल मिश्रित पेट्रोल का विक्रय करती है। अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप को छोड़कर संपूर्ण भारत में इस कार्यक्रम का विस्तार किया गया है। सरकार ने वर्ष 2022 तक इथेनॉल के 10 प्रतिशत मिश्रण और वर्ष 2023 तक 20 प्रतिशत मिश्रण तक पहुँचने का लक्ष्य निर्धारित किया है। जैव ईंधन की कई पीढ़ियों को उत्पादन के लिए उपयोग किए जा रहे कच्चे माल के आधार पर परिभाषित किया गया है। इसमें वन जी जैव इथेनॉल मक्के के बीज और गन्ने का संश्लेषण है। टू जी जैव इथेनॉल फसल उत्पादन के बाद बचे हुए अखाद्य कृषि अपशिष्ट का उपयोग है। वहीं थ्री जी के तहत सूक्ष्म जीवों का उपयोग किया जाता है और फोर जी जैव ईंधन के लिए कार्बन कैप्चर और स्टोरेज तकनीक के क्षेत्र में पादप जीव विज्ञान और जैव प्रौद्योगिकी में विकास यानी मेटाबॉलिक इंजीनियरिंग का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने कपास सीजन 2014-15, 2020-21 के दौरान भारतीय कपास निगम के लिए समर्पित मूल्य समर्थन के लिए मंजूरी दी है। इस तरह का मूल्य समर्थन कीमतों को स्थिर करने और किसानों के आर्थिक संकट को कम करने में मदद करता है। आपको बता दें कि कपास एक सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है। ये लगभग अट्ठावन लाख कपास उत्पादक किसानों के साथ साथ कपास प्रसंस्करण और व्यापार में लगे 400 से 500 लाख लोगों की आजीविका कायम रखने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगली खबर जूट उद्योग से संबंधित है। मंत्रिमंडल ने जूट यानी पटसन पैकेजिंग सामग्री के लिए आरक्षण नियमों को स्वीकृति प्रदान की है। आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति ने इस वर्ष पैकेजिंग में जूट के अनिवार्य उपयोग के लिए आरक्षण नियमों को मंजूरी प्रदान की है। इसमें यह निर्धारित किया गया है कि शत प्रतिशत खाद्यान्न और 20 प्रतिशत चीनी अनिवार्य रूप से जूट की बोरियों में पैक की जानी चाहिए। ये कार्रवाई जूट पैकेजिंग सामग्री वस्तु पैकिंग अनिवार्य प्रयोग अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के तहत की गई है। ये अधिनियम कुछ वस्तुओं की आपूर्ति एवं वितरण में जूट पैकेजिंग सामग्री के अनिवार्य उपयोग का प्रावधान करता है। ये उपबंध कच्चे जूट और जूट पैकेजिंग सामग्री के उत्पादन आदि के हित में है। इस निर्णय से पर्यावरण संरक्षण में भी मदद मिलेगी, क्योंकि जूट एक प्राकृतिक बायोडिग्रेडेबल, नवीकरणीय और दोबारा उपयोग किए जाने वाला फाइबर है। वर्तमान प्रस्ताव में आरक्षण नियम भारत में कच्चे जूट और जूट पैकेजिंग सामग्री के घरेलू उत्पादन के हितों की रक्षा करेंगे। साथ ही ये 40 लाख जूट किसानों की उपज के लिए एक गारंटीकृत बाजार सुनिश्चित करते हैं। जूट उद्योग को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने कई पहलें आरंभ की हैं, जैसे कि कच्चे जूट की उत्पादकता और गुणवत्ता में सुधार के लिए jute improved cultivation and advance rating exercise. इसके अलावा जूट स्मार्ट जूट क्षेत्र में पारदर्शिता को बढ़ावा देने के लिए एक ई सरकार पहल है और जूट न्यूनतम समर्थन मूल्य व्यवस्था में शामिल है। भारत विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है। जूट को जलोढ़ मिट्टी और अत्यधिक वर्षा एवं 20 से 40 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवश्यकता होती है। जूट की फसल के लिए मानसून के मौसम में उष्ण और उच्च आर्द्र जलवायु उपयुक्त होती है।
कोप 26 के दौरान छह शून्य उत्सर्जन पोत परिवहन मार्गों की स्थापना के लिए क्लाइड बैंक घोषणा अपनाई गई। ग्लासगो में आयोजित हुए कोप 26 जलवायु शिखर सम्मेलन में क्लाइड बैंक घोषणा को अपनाया गया था। ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका सहित 19 देशों के गठबंधन ने इस घोषणा पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। ये घोषणा दो या दो से अधिक पत्तनों के बीच ग्रीन शिपिंग कॉरिडोर यानी कि शून्य उत्सर्जन समुद्री मार्गों की स्थापना के लिए प्रतिबद्ध है। इससे वैश्विक समुद्री उद्योगों के विकार्बनीकरण को गति प्रदान करने में मदद मिलेगी। इसके लिए शून्य उत्सर्जन ईंधन की विकासशील आपूर्ति, विकार्बनीकरण के लिए आवश्यक बुनियादी ढांचा और विनियामक फ्रेमवर्क की जरूरत होगी। भारत ने अभी तक इस घोषणा पर हस्ताक्षर नहीं किए हैं। विश्व व्यापार की कुल मात्रा का लगभग 80 प्रतिशत हिस्सा नौ परिवहन के माध्यम से संपन्न होता है। ये वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन के लगभग तीन प्रतिशत के लिए प्रत्यक्ष रूप से जिम्मेदार है। आइए अब आपको बताते हैं नौ परिवहन की वजह से होने वाले प्रदूषण के प्रकारों के बारे में। तेल रिसाव की वजह से समुद्री जल में खतरनाक रसायनों का प्रवेश होता है। इसके अलावा बैलास्ट वाटर यानी जहाजों के संतुलन के लिए उनमें उपयोग होने वाले जल के बाहर छोड़े जाने से महासागरों में आक्रामक प्रजातियों का विकास होता है। साथ ही ध्वनि प्रदूषण से समुद्री जीवों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन आईएमओ ने जहाजों से कुल ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को वर्ष 2008 के स्तर से वर्ष 2050 तक 50 प्रतिशत तक कम करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। हालाँकि ये लक्ष्य वर्ष 2015 के जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते के अनुरूप नहीं है। पोत परिवहन उद्योग के विकार्बनीकरण की दिशा में विश्व स्तर पर किए गए अन्य उपायों में शामिल हैं जहाजों से प्रदूषण की रोकथाम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय मारपोल। ये मुख्य अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय है। इसमें परिचालन संबंधी या आकस्मिक कारणों से जहाजों द्वारा समुद्री पर्यावरण के प्रदूषण की रोकथाम शामिल है। आईएमओ ने एक संशोधन स्वीकार किया है जो जहाजों के ईंधन तेल में सल्फर की मात्रा में कमी का समर्थन करता है। अमेरिका ने भारत के नेतृत्व वाले अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की सदस्यता ग्रहण करने की घोषणा की। कोप 26 में अमेरिका ने सौर गठबंधन के 101वें सदस्य के रूप में शामिल होने की घोषणा की है। अमेरिका की इच्छा सौर नेतृत्व वाले दृष्टिकोण के माध्यम से वैश्विक ऊर्जा रूपांतरण को उत्प्रेरित करने की है। ये कदम गठबंधन को मजबूत करेगा, साथ ही विश्व को ऊर्जा का एक स्वच्छ स्रोत प्रदान करने पर भविष्य की कार्रवाई को बढ़ावा देगा। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन एक संधि आधारित अंतर सरकारी गठबंधन है। ये सौर संसाधन समृद्ध देशों के गठबंधन के रूप में कार्य करता है ताकि उनकी विशेष ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके।
इसे भारत के प्रधानमंत्री और फ्रांस के राष्ट्रपति द्वारा 30 नवंबर 2015 को पेरिस में पक्षकारों के सम्मेलन यानी कोप 21 के दौरान लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य सदस्य देशों की आवश्यकताओं के लिए भविष्य के सौर उत्पादन, भंडारण और प्रौद्योगिकियाँ प्राप्त करने के लिए मार्ग प्रशस्त करना है। ये कार्य वर्ष 2030 तक हजार बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक निधि एकत्र करके संपन्न किया जाएगा। भारत के लिए इसका महत्व इसलिए भी है क्योंकि ये भारत को वैश्विक मंच पर अग्रणी स्थान प्रदान करता है, क्योंकि दो प्रमुख ऊर्जा उपभोक्ता देशों, जिसमें कि ग्लोबल साउथ से भारत और ग्लोबल नॉर्थ से फ्रांस है, इसने आईएसए की संरचना को स्थापित करने के लिए महत्वपूर्ण उपाय किए हैं। ये भारत की वैश्विक समानता के सिद्धांत को रेखांकित करता है, क्योंकि ये समृद्ध देशों के साथ साथ फिजी और दक्षिण सूडान जैसे देशों को भी प्रतिनिधित्व प्रदान करता है। हालांकि सौर ऊर्जा से संबंधित अन्य तथ्य भी हैं, जैसे कि कोप 26 में America one sun one world one grid पहल की संचालन समिति में शामिल हुआ था। इसमें ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, ब्रिटेन और भारत भी शामिल हैं। ओसोवोग अवधारणा को वर्ष 2018 के अंत में सौर गठबंधन की पहली बैठक में सौर ऊर्जा के लिए एकल वैश्विक ग्रिड के रूप में प्रकट किया गया था। आइए बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। दिल्ली घोषणा पत्र। अफगानिस्तान पर दिल्ली क्षेत्रीय सुरक्षा वार्ता में रूस, Iran, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kazakhstan और किर्गिस्तान के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों द्वारा दिल्ली घोषणा पत्र को अपनाया गया है। पाकिस्तान और चीन ने दिल्ली बैठक से दूर रहने का फैसला किया है। दिल्ली घोषणा पत्र में कई मुद्दों पर सहमति बनी। इसमें शांतिपूर्ण, सुरक्षित और स्थिर अफगानिस्तान के लिए मजबूत समर्थन पर बल दिया गया। क्षेत्र में कट्टरता, उग्रवाद, अलगाववाद और मादक पदार्थों की तस्करी के खतरे के विरुद्ध सामूहिक सहयोग का आह्वान किया गया। अफगानिस्तान को अबाध, प्रत्यक्ष और सुनिश्चित तरीके से मानवीय सहायता प्रदान किए जाने पर बल दिया गया। अगला है आकस्मिक सूखा। एक नए अध्ययन में भारत को वर्ष 1980 से 2015 के बीच घटित हुई वैश्विक आकस्मिक सूखे की घटनाओं वाले देशों की सूची में शामिल किया गया है। महीनों में विकसित होने वाले पारंपरिक सूखे के विपरीत आकस्मिक सूखा एक गंभीर सूखे के प्रकार की स्थिति को दर्शाता है, जो कि बहुत तेजी से विकसित होता है। ये असामान्य रूप से उच्च तापमान, पवनों और उच्च सौर विकिरण तथा वर्षा के 15 से 20 दिनों की देरी की वजह से होने वाली उच्च वाष्पोत्सर्जन दर की वजह से होते हैं। ये वर्षा की कमी या असामान्य रूप से उच्च तापमान द्वारा घटित हो सकता है। मृदा की नमी और फसल दबाव के साथ इसके प्रत्यक्ष संबंध की वजह से इसे कृषि सूखे के रूप में भी वर्गीकृत किया जा सकता है।
CO2 परिवहन से वैश्विक उत्सर्जन। हाल ही में छह बड़े ऑटोमोबाइल निर्माताओं और 31 देशों ने वर्ष 2040 तक पेट्रोल और डीजल से चलने वाले नए वाहनों की बिक्री को समाप्त करने की दिशा में कार्य करने के लिए एक कानूनी रूप से गैर बाध्यकारी संकल्प लिया है। भारत विश्व का चौथा सबसे बड़ा ऑटोमोबाइल बाजार है। Bharat United Kingdom, Canada, Netherland, Norway, Poland और स्वीडन के साथ गठबंधन में शामिल हुआ है। हालाँकि विश्व के सबसे बड़े ऑटोमोबाइल बाजारों, जिसमें कि संयुक्त राज्य अमेरिका, चीन और जापान ने इस संकल्प से दूरी बनाई है। संपूर्ण परिवहन क्षेत्र कुल CO2 उत्सर्जन के पांचवें हिस्से से कुछ अधिक के लिए जिम्मेदार है। कार्बन बॉर्डर टैक्स। यूरोपीय संघ द्वारा इस कर को कार्बन सीमा समायोजन तंत्र यानी CBAM के रूप में प्रस्तावित किया गया है। ये कर कम सख्त जलवायु नीतियों वाले देशों से आयातित वस्तुओं पर लगाया गया कार्बन उत्सर्जन कर है। इसका उद्देश्य आयात और घरेलू उत्पादन के बीच एक समान अवसर पैदा करना है। हालाँकि बेसिक देशों, जिसमें ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, भारत और चीन द्वारा इसका कड़ा विरोध किया जा रहा है, क्योंकि इससे विकासशील देशों में विनिर्माण और निर्यात प्रभावित होगा। E Amrit portal. E Amrit electric वाहनों पर एक वेब पोर्टल है। इसे भारत द्वारा ग्लासगो, यूनाइटेड किंगडम में कोप 26 शिखर सम्मेलन के दौरान लॉन्च किया गया था। ये इलेक्ट्रिक वाहनों के बारे में सभी सूचनाओं के लिए वन स्टॉप डेस्टिनेशन है। इसका उद्देश्य इलेक्ट्रिक वाहनों को अपनाने के बारे में मिथकों को समाप्त करना और इलेक्ट्रिक वाहनों पर जागरूकता बढ़ाने के लिए सरकार की पहलों के पूरक के रूप में कार्य करना है। इस पोर्टल को नीति आयोग द्वारा यूके सरकार के साथ सहयोगात्मक ज्ञान आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत और यूके भारत संयुक्त रोड मैप 2030 के भाग के रूप में विकसित और होस्ट किया गया है। कोरिंगा में भारत की प्रथम फिशिंग कैट कॉलरिंग परियोजना। भारतीय वन्यजीव संस्थान द्वारा आंध्र प्रदेश के कोरिंगा वन्यजीव अभयारण्य में फिशिंग कैट की संख्या और उनके अस्तित्व का अनुमान लगाने के लिए 10 फिशिंग कैट की कॉलरिंग यानी गले का पट्टा लगाने की शुरुआत की जाएगी। फिशिंग कैट एक रात्रिचर प्राणी है। ये आर्द्रभूमियों में रहते हैं और मुख्य रूप से सुंदरबन के मैंग्रोव वन में, चिल्का झील के आसपास, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी घाटियों के साथ हिमालय की तलहटी और पश्चिम घाट में पाए जाते हैं। ये मछली, मेंढक, क्रस्टेशियंस, सांप और पक्षियों का शिकार करते हैं और बड़े जानवरों के शवों का भक्षण करते हैं। IUCN ने इसे एंडेंजर्ड की सूची में रखा है। फिशिंग कैट द्वारा सामना किए जाने वाले खतरों में आर्द्रभूमियों में विकास गतिविधियों की वजह से पर्यावास की हानि, गहन जलीय कृषि, मांस और त्वचा के लिए शिकार शामिल हैं। वर्ष 2012 में पश्चिम बंगाल सरकार ने आधिकारिक तौर पर फिशिंग कैट को राज्य पशु घोषित किया था। कोरिंगा वन्यजीव अभ्यारण्य आंध्र प्रदेश में है। ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा मैंग्रोव वन क्षेत्र है। ये काकीनाडा खाड़ी में गौतमी और गोदावरी के डेल्टाई विस्तार में स्थित है। ये ओलिव रिडले कछुए के प्रजनन स्थलों में से एक है। इस अभ्यारण्य के आसपास लगभग 177 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को पर्यावरण संवेदी क्षेत्र घोषित किया गया है। आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थलों के बारे में। टिग्रे इथियोपिया। टिग्रे इरिट्रिया के साथ लगी इथियोपियाई सीमा पर स्थित है। ये लंबे समय से हिंसा से ग्रस्त रहा है। भौगोलिक और राजनीतिक विशेषताओं की बात की जाए तो इथियोपिया और इरिट्रिया दोनों ही हॉर्न ऑफ अफ्रीका पर स्थित हैं। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कौन-कौन से देश शामिल हैं। इथियोपिया एक स्थलरुद्ध देश है। ये उत्तर में इरिट्रिया, उत्तर पूर्व में जिबूती, पूर्व में सोमालिया, दक्षिण में केन्या और पश्चिम में दक्षिण सूडान और सूडान से घिरा हुआ है। इरिट्रिया लाल सागर के तट पर स्थित है। इसकी तटरेखा देश के उत्तर पूर्वी किनारे का निर्माण करती है। ये उत्तर में केप कसार से लेकर के दक्षिण में बाबल मंदेव जलडमरू मध्य तक विस्तृत है, जो लाल सागर को अदन की खाड़ी से अलग करता है।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए और 18 वर्ष से अधिक के सभी लोग कोविड के दोनों टीके लगवाएं। इसके अलावा कोविड नियमों का पालन करें, मास्क पहनिए, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें और हाथ और मुंह साफ रखें। इसके साथ ही विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।